नमस्कार दोस्तों, भारत के लगभग हर घर में लहसुन का इस्तेमाल किया जाता है। हर किसी ने बड़े आकार का हल्का सफ़ेद रंग वाला लहसुन देखा है, लेकिन क्या kashmiri lahsun या pahadi lahsun के बारे में सुना है? यह लहसुन साइज में छोटा और गहरे रंग का होता है। इसमें तमाम औषधीय गुण भी होते हैं। पहाड़ी लहसुन का सेवन सेहत के लिए बहुत फायदेमंद माना जाता है। इसके सेवन से शरीर की कई बीमारियों को दूर करने में भी फायदा मिलता है। तो आइए जानते हैं पहाड़ी लहसुन के सेवन से होने वाले फायदों के बारे में। सर्दी खांसी और बलगम की समस्या में फायदेमंद। सर्दी खांसी और कफ की समस्या में पहाड़ी लहसुन का इस्तेमाल बहुत फायदेमंद माना जाता है। जिन लोगों को अक्सर जुकाम और सर्दी की समस्या होती है, उन्हें पहाड़ी लहसुन का सेवन जरूर करना चाहिए। हड्डियां होती है मजबूत। पहाड़ी लहसुन का सेवन हड्डियों के लिए बहुत फायदेमंद माना जाता है। इसमें कैल्शियम की प्रचुर मात्रा होती है, जो हड्डियों के लिए बहुत ज़रूरी होता है। हड्डियों से जुड़ी कई समस्याओं में पहाड़ी लहसुन का सेवन बहुत फायदेमंद होता है। अगर आप जोड़ों में दर्द, हड्डियों की कमजोरी या हड्डियों से जुड़ी किसी दूसरी समस्या का सामना कर रहे हैं तो पहाड़ी लहसुन का सेवन कर सकते हैं। डायबिटीज़ में फायदेमंद। डायबिटीज़ की समस्या में पहाड़ी लहसुन का सेवन बहुत फायदेमंद माना जाता है। इसका नियमित सेवन करने से ब्लड शुगर के स्तर को नियंत्रित करने में फायदा मिलता है। पहाड़ी लहसुन में मौजूद एलिसिन, विटामिन बी और थायमिन शरीर में इंसुलिन का निर्माण करने में फायदेमंद होता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपने पहाड़ी लहसुन के बारे में जाना। इस तरह की और जानकारी युक्त वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।